धर्मेंद्र की छवि इंडस्ट्री में एक एक्शन हीरो के रूप में स्थापित हुई, मगर उन्होंने कई सारी सुपरहिट रोमांटिक फ़िल्मों में भी काम किया है। एक्टर ने अपनी एक्टिंग के ज़रिए ज़बरदस्त फ़ैन फॉलोइंग हासिल की है। आज भी उनके चाहने वालों की कमी नहीं है, मगर एक समय ऐसा भी रहा जब एक्टर को फ़िल्म इंडस्ट्री में दाखिल होने के लिए काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था। धर्मेंद्र का जन्म धर्म सिंह देओल के नाम से पंजाब के लुधियाना ज़िले के नसराली ग्राम में हुआ। उनके पिता का नाम किशन सिंह देओल और मां का नाम सतवंत कौर था। उनका पैतृक गाँव लुधियाना में पखोवाल के पास दंगाव था। उन्होंने अपना प्रारंभिक जीवन सहनेवाल में बिताया और लुधियाना के कलन के लालटन की गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल से शिक्षा प्राप्त की, जहाँ उनके पिताजी ही स्कूल के हेडमास्टर थे। उन्होंने इंटरमीडिएट की पढ़ाई उन्नीस सौ बावन के फगवाड़ा के रामगढ़िया कॉलेज से पूरी की है। धर्मेंद्र का फ़िल्म करियर। एक शो के दौरान उन्होंने अपने स्ट्रगल डेज़ के बारे में बातें की। धर्मेंद्र ने कहा, फ़िल्मों में करियर बनाने से पहले मैं गैराज में रहा करता था। मुंबई में मेरे पास रहने के लिए घर नहीं था। उस समय मैं ड्रिलिंग फर्म में काम किया करता था। मुझे सिर्फ़ दो सौ रुपये मिलते थे। इतने में मेरा गुजारा नहीं हो पाता था। इसके बाद मुझे और पैसा कमाने के लिए ओवर टाइम करना पड़ा था। धर्मेंद्र Filmfare magazine new talent award जीतने के बाद पंजाब से मुंबई काम ढूँढने के इरादे से आए थे। 1960 में अर्जुन हिंगोरानी की आई फ़िल्म दिल भी तेरा हम भी तेरे से उन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया था। इसके बाद 1961 में आई फ़िल्म बॉयफ्रेंड में वे सह कलाकार की भूमिका में नज़र आए और फिर 1960 से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच उन्होंने कई रोमांटिक फ़िल्में की। उन्होंने नूतन के साथ सूरत और सीरत, दिल ने फिर याद किया और दुल्हन एक रात की में काम किया है और माला सिंह के साथ अनपढ़ पूजा के फूल बहारे फिर भी आएँगे में काम किया है। फूल और पत्थर में उनका एकल किरदार था जो उनकी पहली एक्शन फ़िल्म भी थी और इसी फ़िल्म से लोग उन्हें एक्शन हीरो के नाम से पहचानने लगे थे। और इसके बाद उन्होंने 1971 में आई एक्शन फ़िल्म मेरा गाँव मेरा देश की फूल और पत्थर उन्नीस की हाईएस्ट ग्रोसिंग फ़िल्म साबित हुई। उन्होंने 1975 से रोमांटिक और एक्शन दोनों तरह की फ़िल्में की और इसी वजह से लोग उन्हें बहुमुखी अभिनेता कहते हैं। इस समय में उन्होंने कई कॉमेडी फ़िल्में भी की, जिनमें तुम हँसी मैं जवां, दो चार, चुपके चुपके, दिल लगी, नौकर बीवी का शामिल है। उन्नीस सौ तिरासी में देओल ने विजेता फ़िल्म के नाम से प्रोडक्शन कंपनी की शुरुआत की। बतौर प्रोड्यूसर उनकी पहली फ़िल्म बेताब थी, जो उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज़ हुई, जिसमें उनके बेटे सनी देओल मुख्य भूमिका में थे। उनकी यह फ़िल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई।
शादी। धर्मेंद्र ने दो शादियाँ की हैं। उनकी पहली पत्नी प्रकाश कौर है, जिनके तीन बच्चे हैं, सनी देओल, बॉबी देओल और बेटी अजीता देओल। उनके दोनों बेटे हिंदी सिनेमा में फ़िल्म अभिनेता हैं, जबकि बेटी शादी के बाद विदेश में रहती है। उनकी दूसरी पत्नी हिंदी सिनेमा की दिग्गज अभिनेत्री और ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी है। उनकी दो बेटियाँ हैं, ईशा और अहाना देओल। उनकी दोनों बेटियों की शादी हो चुकी है। पुरस्कार। धर्मेंद्र ने अपने बेहतरीन अभिनय के दम पर कई पुरस्कार प्राप्त किए हैं। उन्हें फ़िल्म फेयर का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा वह भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण से भी सम्मानित किए जा चुके हैं।